नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जितेंद्र चौधरी। स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Jk EduTech में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Yes Bank Ltd के बारे में। जी हाँ दोस्तों, Yes Bank Ltd के ऊपर जो आज का वीडियो है दोस्तों, आज काफ़ी मज़ेदार होने वाला है। और जो वीडियो का टाइटल आप देख रहे हैं दोस्तों थंबनेल में कि Yes Bank में हो रही नई उड़ान की तैयारी, आपरेटर का बजेगा बैंड। जी हाँ दोस्तों, आपरेटर इस बार रिटेल निवेशकों को फंसाने का जो जाल बुना था, अब जो है वो अपने ही जाल में फंसता हुआ नजर आ रहा है। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूं कि इस बार आपरेटर हारेगा और हमारे रिटेल भाई जो है जीतेंगे, क्योंकि मेरे पास आज कुछ ऐसे डेटा फैक्ट्स हैं जो मैं आपके सामने प्रेजेंट करूंगा, जिस बेसिस पे आपको यकीन हो जाएगा कि इस बार रिटेलर पक्का हारेगा। हालांकि रिटेलर हारता नहीं है, रिटेलर हमेशा फंसाता है और आम निवेशक आम रिटेलर का पैसा बर्बाद करता है, जलाता है। लेकिन इस बार हमारे रिटेल भाइयों ने भी कस, कसम खा ली है कि कुछ भी हो जाए इस बार हम Yes Bank Ltd को सेल नहीं करेंगे, क्योंकि उन्होंने जो लॉकडाउन में जो हुआ, साठ रुपए का शेयर दोस्तों चार सौ रुपये के करीब में ट्रेड कर रहा है। एसबीआई यानी कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को आपने एक सौ पचास के नीचे देखा, आज वो चार सौ के लेवल के ऊपर गया। तो लोग अब समझ चुके हैं और जो हमारे रिटेल भाई निवेशक हैं वो समझ चुके हैं, इस चीज़ को जान चुके हैं कि कोई भी स्टॉक्स हो हमें बेचना नहीं है, हमें बेचना नहीं है। आपको पता होगा कि रिलायंस का शेयर एक, एक समय था लॉकडाउन में जो आठ सौ के नीचे चला गया था और आज रिलायंस एक, एक, इस लॉकडाउन के बाद पच्चीस, दो हज़ार के ऊपर भी गया था। बजाज फाइनेंस दो हज़ार के नीचे था, लेकिन आज पाँच हज़ार के लेवल को टच करने की कोशिश कर रहा है। तो ये सब डेटा जो है दोस्तों, इन चीज़ों से बहुत कुछ सीखने को मिलता है और रिटेल निवेशकों ने अपनी आंखों से देख लिया ये नज़ारा। अब मुझे उम्मीद है कि चाहे कुछ भी हो जाए वो Yes Bank Ltd को सेल नहीं करेंगे। अब सीधे आते हैं दोस्तों पॉइंट पर और जानते हैं कि मैं जो डेटा आपके सामने प्रेजेंट करना चाहता हूं, मुझे उम्मीद है कि ये इस डेटा फैक्ट से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। बात करें Yes Bank Ltd में तो आज तकरीबन सत्तर पैसे की बढ़त के साथ Yes Bank Ltd को जुटा हुआ दिखा। यदि आप पिछले पाँच दिनों का डाटा देखें तो पिछले पाँच दिनों के पहले Yes Bank Ltd दोस्तों पंद्रह रुपये के लेवल पे गया था, लेकिन उसके बाद अब पाँच दिनों के बाद पाँच दिनों के अंदर अंदर सत्रह रुपये के लेवल को टच करता हुआ यहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो इस डेटा बेसिस पे आप देख सकते हैं कि Yes Bank Ltd में जो रेटिंग एजेंसियां हैं जिन्होंने Yes Bank Ltd को गिराने का काम कर रही थी, जो लोग बोल रहे थे कि Yes Bank Ltd का शेयर छः रुपये तक जाएगा, नौ रुपये तक जाएगा, ग्यारह रुपये तक जाएगा, Yes Bank Ltd की Assets Quality कमजोर है, आज उनकी दुकानें बंद होती हुई दिखाई दे रही हैं। यदि आप वनडे के चार्ट को एनालाइज करें, यहाँ से वीडियो दोस्तों काफ़ी मज़ेदार होने वाला है, तो मैं आपसे हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट करता हूं कि प्लीज़ आप वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखिए। देखिए यहाँ पर पहले यू शेप बना, पहले यू शेप बना, उल्टा यू, नीचे वाला यू नहीं, यू जो होता है you for umbrella, उसको उल्टा कर दीजिए। जब उल्टा करेंगे तो पहले ऊपर जाता है, फिर गोलाई वाले शेप में नीचे आता है। अब यहाँ से Yes Bank लिमिटेड यानी पंद्रह रुपये का जो इसका स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल था, इस सपोर्ट से अब यहाँ से बाउंस बैक करने की कोशिश कर रहा है। और आपने देखा कि पाँच दिनों, पाँच कैंडल को काउंट करें तो यहाँ से Yes Bank लिमिटेड अब ऊपर की तरफ यानी सत्रह रुपये की तरफ जो है अग्रसर होता हुआ दिखाई दे रहा है। खास बात यह है कि इन पाँच दिनों के उठक पटक में Yes Bank लिमिटेड में बिकवाली नहीं देखने को मिली। पाँच दिनों का यदि आप वॉल्यूम चार्ट देखें तो रेड कैंडल और हरी कैंडल दोनों बराबर है, यानी कि बुल और बियर्स में जो है यहाँ पर बहुत बड़ा कंपटीशन चल रहा है, क्योंकि बुल बेचने, बुल, आ, बुल खरीदने पे उतारू है और बियर्स जो है बेचने पर। तो यहाँ पर एक तगड़ा कंपटीशन चल रहा है पिछले डेटा के मुताबिक। तो उम्मीद की जाती है कि यहाँ से Yes Bank लिमिटेड फर्दर जो है आगे की तरफ मूव करेगा। अब हम फिर से चार्ट को एनालाइज करेंगे। ये तो था दोस्तों वनडे का चार्ट कि वनडे के चार्ट में आप लोगों ने देखा कि पंद्रह रुपये से Yes Bank लिमिटेड सत्रह रुपये की तरफ जाता हुआ दिखाई दे रहा है। लेकिन यदि आप वीकली चार्ट को एनालाइज करें, मैं ये चार्ट आपको प्रेजेंट कर रहा हूं दोस्तों अक्टूबर का। जब अक्टूबर में, अक्टूबर से पहले, अक्टूबर में जब Yes Bank लिमिटेड का रिजल्ट आया था तो उसके बाद एजेंसियों ने क्या कहा, एजेंसियों ने कहा जब ये चौदह रुपये तीस पैसे पे था अक्टूबर में, जब इसका क्वार्टर टू का रिजल्ट आया था तो अगले दिन पाँच परसेंट का अपर सर्किट लगा। फिर अगले दिन ई एम के ग्लोबल ने इसे रेटिंग दे दिया कितने का, नौ रुपये का, कि ये तो शेयर नौ रुपये पे जाएगा। वहाँ पे काफ़ी लोगों ने बिकवाली की, यानी कि जो ऑपरेटर था वहाँ पर लोगों को ट्रैप किया, डराया कि ये शेयर नौ रुपये तक जाएगा, आप यहाँ से बेचो, और लोगों ने वहाँ पर बिकवाली शुरू की। पंद्रह रुपये के जब लेवल पर गया था तो वहाँ से बिकवाली शुरू हुई और बारह रुपये पचास पैसे के पर आके अटक गया। फिर वहाँ से जब समय बीतता गया, Yes Bank में ट्रेडिंग कम होती गई, फिर अचानक से Yes Bank लिमिटेड, आपको याद होगा जनवरी में, जनवरी, जनवरी में जो है Yes Bank लिमिटेड में उछाल आई और Yes Bank लिमिटेड बीस रुपये पचास पैसे पर भी गया था। तो लोग इस चीज़ को देख चुके हैं, लोग इस चीज़ को नोटिस कर चुके हैं कि कुछ भी हो जाए हमें जो है किसी भी रेटिंग एजेंसी पर भरोसा नहीं करना है, क्योंकि अक्टूबर में उनके साथ जो घटना हुई वो अब घटना Yes Bank लिमिटेड में रिटेल निवेशक दोबारा नहीं करेंगे। और यहाँ पर साफ दिखाई दे रहा है दोस्तों जुलाई सितंबर में किस तरह से ऊपर गया, फिर वहाँ से अक्टूबर में बिकवाली आई और नवंबर दिसंबर चढ़ते ही यहाँ से शेयर जो है अट्ठा चौदह रुपये से सीधे इक्कीस रुपये के लेवल तक गया। तो लोग जो है इस चीज़ को जान चुके हैं, समझ चुके हैं और Yes Bank लिमिटेड को परख चुके हैं कि Yes Bank लिमिटेड बारह रुपये पचास पैसे से इक्कीस रुपये जा सकता है, तो हम बीस रुपये पे खरीदे हैं तो ये चालीस रुपये तक तो ज़रूर जाएगा। तो इस बार लोग जो है किसी भी कीमत पर Yes Bank लिमिटेड को बेचने के लिए मजबूर नहीं होंगे। मैंने एक दोस्तों, मैंने कई सारे वीडियो अपलोड किया है और उस वीडियो पे आप लोगों ने बहुत सारा प्यार दिया है, इसके लिए मैं आप सभी का धन्यवाद देता हूं। लेकिन मैंने एक सर्वे बोला था दोस्तों कि इस बार क्या होगा, क्या करें, तो लोग लोगों का कहना है कुछ भी हो जाए हम Yes Bank लिमिटेड को बेचेंगे नहीं और जितना नीचे गिरेगा हम खरीदारी करेंगे। और यही कारण है कि लोग पैसा इसमें कमाएंगे। और ये मल्टी बैगर स्टॉक है दोस्तों, मैं बार बार कहता हूँ, चार सौ रुपये का स्टॉक आपको बीस रुपये के नीचे मिल रहा है। बात करें आज के ट्रेडिंग सेशन में तो गैप अप ओपनिंग हुआ पैंसठ पैसे का, सोलह रुपये पचासी पैसे से ओपन हुआ, सत्रह रुपये पैंतालीस पैसे का आज डे का हाई रहा, सोलह रुपये पचहत्तर पैसे लो रहा और सोलह रुपये नब्बे पैसे पे आज Yes Bank लिमिटेड ने अपनी क्लोजिंग दी। बात करें ट्रेडिंग और डेटा वॉल्यूम की तो एनएसई यानी कि नेशनल स्टॉक एक्सचेंज पर आज की डेट में तेईस करोड़ पचपन लाख बावन हज़ार दो सौ चौरानवे की क्वांटिटी में Yes Bank लिमिटेड में शेयर ट्रेड किए गए हैं, जिनमें से नौ करोड़ इक्कीस लाख छिहत्तर हज़ार एक सौ छियालीस शेयरों की डिलीवरी यहाँ पर उठती हुई दिख रही है। तकरीबन 39.13 यानी उनतालीस दशमलव तेरह परसेंट के करीब में Yes Bank लिमिटेड में शेयरों की यहाँ पर डिलीवरी उठाई गई है। यानी कि जितना शेयर नीचे आ रहा है लोग खरीदारी कर रहे हैं। मैंने आपको बताया ना कि जो लोग अक्टूबर में ट्रैप हुए थे, रिजल्ट आने के बाद ईएमके ग्लोबल ने जब अपनी रेटिंग दी थी कि नौ रुपये का सेल कॉल दिया था, तो वहाँ पे लोग बहुत से लोग ट्रैप हो गए थे। लेकिन अब लोग समझ चुके हैं और लॉकडाउन में जो घटनाएं घट रही हैं उससे लोग काफ़ी सीखे हैं। और यही कारण है कि यहाँ पर कुछ अब डाटा फिगर जो है उल्टा हो रहा है। पहले सेलिंग में ज़्यादा था, अब बाइंग में। बाइंग ऑर्डर में एक लाख छाछठ हज़ार नौ सौ अड़सठ की क्वांटिटी में सोलह रुपये नब्बे पैसे के भाव पे Yes Bank लिमिटेड में बाइंग ऑर्डर पड़ा हुआ है। पहले सेलिंग ऑर्डर पड़ता था, अब क्या हो रहा है, बाइंग ऑर्डर। तो स्थिति कब से कब पलट जाएगी दोस्तों किसी को पता नहीं है, क्योंकि यही स्टॉक मार्केट है दोस्तों। शेयर बाजार में, शेयर बाजार में कोई भी चीज़ हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं है, चाहे कोई कितना भी बड़ा एनालिटिक हो, कितना भी बड़ा विशेषज्ञ हो, वो शेयर मार्केट को भाप नहीं सकता, क्योंकि शेयर मार्केट का एल्गोरिदम कुछ अलग ही है। तो जिन लोगों के साथ लॉकडाउन में जो घटनाएं घटी, कई लोग नीचे कमेंट बॉक्स बॉक्स में मैं उम्मीद करता हूं कि जो मैं आपसे क्वेश्चन करूंगा आप उसका आंसर देने की जरूर कोशिश करेंगे। नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए कि क्या अभी, क्या कभी लॉकडाउन में किसी स्टॉक को आपने खरीदा और थोड़े से लालच में, थोड़े से मुनाफे में आपने बेच दिया और आज वो शेयर पाँच गुने का रिटर्न दे रहा है आपको। यानी कि पहले वो शेयर एक रुपये का था और आपने एक रुपये दस पैसे पे उसको बेच दिया और वो शेयर आज चार रुपये का है। यदि आपके साथ ऐसे घटनाएं घटी है तो किस शेयर में घटी है और कब घटी है, प्लीज़ नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। हमें इस पर बहुत ही अपार खुशी होगी।
ठीक है, तो आप कमेंट जरूर करें। और मैं बार बार कहता हूं दोस्तों, कोई भी स्टॉक्स आपको पकड़ कर बैठिए, मैं ट्रेडिंग की बात नहीं कर रहा हूं, मैं इन्वेस्टिंग की बात कर रहा हूं। यदि आपने Yes Bank Ltd को खरीदा है तो बेटर होगा कि आप इसको होल्ड करें। जितना होल्ड करेंगे, जब ये शेयर सोलह रुपये के नीचे गया था तब भी मैंने वीडियो बनाया था दोस्तों कि आपको बेचना नहीं है, ये आपरेटर का चाल है, क्योंकि जो रेटिंग एजेंसियां है बार बार मजबूर कर रही थी रिटेल निवेशक को कि वो जो है अपना शेयर Yes Bank Ltd में सस्ते भाव पर बेच के निकल जाए, ताकि जो बड़ा खिलाड़ी है वो एंट्री करे और इस शेयर को लंबा ले जाए। तो I hope दोस्तों ये वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा। यदि ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक कीजिए। यदि आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और घंटी वाले बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, ताकि Jk EduTech की तरफ से जब भी कोई नई वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलता रहे। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।